Hello everyone, I am Swati and welcome to the complete Python series for data science. आज हम लोग शुरू करने वाले Lecture नंबर 5, जहां हम बिल्ट इन फंक्शंस को और आगे पढ़ेंगे। पार्ट 2 कवर आज हम करेंगे। Lecture नंबर 4 पे हमने बिल्ट इन फंक्शंस का पार्ट 1 कवर किया था। बिल्ट इन फंक्शंस हमारे डेटा ड्रिवन प्रोफाइल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं, तो आज हम इसको और ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे और मुझे उम्मीद है कि अभी तक के जितने भी लेक्चर्स हुए हैं उसके क्वेश्चंस आपने सही तरीके से सॉल्व किए होंगे। और खुशी होती है जब बहुत सारे लोग कमेंट में जो मैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस असाइनमेंट में देती हूँ उसके जवाब देते हैं। तो इसी तरीके से लर्न करते रहिए। शुरू करते हैं आज हम लोग Lecture नंबर 5। लेकिन उसके पहले हम लोग जो नोट्स हैं वो किस तरीके से मिलेंगे आज की क्लास के Lecture नंबर 5 के, इसको सबसे पहले देख लेते हैं, उसके बाद शुरू करते हैं Lecture number 5। So let's just first understand कि नोट्स हमें कैसे मिलेंगे आज की क्लास के। तो इसके लिए आपको सिंपल सा द iScale की वेबसाइट पे जाना है। आप गूगल पे जाएंगे और वहां पे जाके लिखेंगे the iScale dot com. तो आपको यहाँ पे द iScale की जो वेबसाइट है वो सबसे पहले मिल जाएगी। यहाँ पे आपकी वेबसाइट ओपन हो चुकी है। इसके बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं टॉप में एक्सप्लोर कोर्सेज का आपको ऑप्शन मिलेगा। हम जाके क्लिक करेंगे एक्सप्लोर कोर्सेज में और यहाँ पे कई कई सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं जहाँ पे हम यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल कैटेगरीज करके, यहाँ पे हियर यू कैन सी। तो यहाँ पे हम जाएंगे और ड्रॉप डाउन में हम सेलेक्ट कर सकते हैं कि हमें फ्री कैटेगरी का कोर्स चाहिए, तो हम यहाँ पे फ्री कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम यहाँ देख सकते हैं कि फ्री कैटेगरी के हमारे पास कोर्सेज दिखने लग गए, जिसमें से हमें जाना है फ्री data science कोर्स में। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा फ्री data science कोर्स का। हम इस कोर्स को जाके ओपन करेंगे। जैसे ही हम आपको हम यहाँ इस कोर्स को ओपन करेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा डाउनलोड ब्रोशर का और एनरोल नाउ का। तो आप यहाँ से ब्रोशर भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब सबसे पहला स्टेप होगा हमारे लिए एनरोल नाउ का। तो हम यहाँ जाएंगे एनरोल नाउ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पे पेज जो है वो देखने के लिए मिलेगा। अब अगर आप द iScale की वेबसाइट पे पहली बार आ रहे हैं तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, अदरवाइज आप डायरेक्ट भी लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे iScale की वेबसाइट में फर्स्ट टाइम अगर आ रहे हैं तो यहाँ पे रजिस्टर नाउ का आपको ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे सिंपली आपको जाना है और यहाँ पे रजिस्टर करना है। तो यहाँ अब हमें बेसिक अपनी डिटेल्स डालना है, जैसे आपके नाम का first name, then after you have to write your last name. इसके बाद आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालेंगे। So here I am just writing the email ID. इसके बाद आपको अपना Contact नंबर डालना है। So I am writing here the contact number. अगर यही आपका WhatsApp नंबर भी है तो आप यहाँ पे चेकबॉक्स में टिक कर सकते हैं। Then you have to select your gender. और इसके बाद हमें फाइनली यहाँ पे रजिस्टर की बटन दिखेगी, यहाँ पे जाके हमें क्लिक करना है। देन नेक्स्ट यहाँ पे स्टेप होगा ओटीपी वेरिफिकेशन का। तो हम यहाँ चेकआउट कर लेते हैं ओटीपी और here we have got the OTP also. तो हम यहाँ जाके ओटीपी डाल देंगे।
So I am writing here the OTP. All right, इसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी करना है। जैसे ही आपका ओटीपी यहाँ पे वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो जाएगा, आप यहाँ पे अपना पासवर्ड जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। सो लेट्स सपोज मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेती हूँ। आप जो चाहे वो अपना पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। And here we are creating the password. अब ये फाइनल हमारा स्टेप सारा कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा आपका डैशबोर्ड। अब यहाँ पे हम जाएंगे एक्सप्लोर कोर्सेज में और यहाँ जाके हम यहाँ पे फ्री कोर्स जो है इसमें हम एनरोल करेंगे। तो एक्सप्लोर कोर्स में जाने के बाद मैं यहाँ पे वापस फ्री कैटेगरी में जा रही हूँ और हमें data science के इस फ्री कोर्स में जाके एनरोल करना है। तो मैं यहाँ पे जो data science वाला कोर्स है इसमें मैं यहाँ पे जा रही हूँ। अब मैंने वापस से इसको ओपन किया, अब मैं प्रॉपर तरीके से रजिस्टर कर चुकी हूँ। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा एनरोल नाउ का। Here you guys can see, here we are having the option for enroll now. तो अब यहाँ जाके हम लोग एनरोल नाउ करते हैं। अब इसके बाद इस कोर्स को पढ़ने के लिए कम्प्लीटली फ्री है, कुछ भी आपको अमाउंट नहीं देना है, जीरो रुपीज है। अब इसके बाद सिंपल यहाँ पे आपको एनरोल नाउ का यहाँ पे एक बटन दिखेगा, नीचे स्क्रॉल करना है, एनरोल नाउ की बटन पे जाके सिंपली क्लिक करना है। बहुत आसान सा प्रोसेस है ये। जैसे ही आप यहाँ पे कोर्स में एनरोल कर लेंगे, अभी हमारा कोई प्रीमियम कोर्स नहीं इसलिए यहाँ खाली दिखा रहा है। फ्री कोर्स में हम जैसे ही जाएंगे हमें यहाँ पे दिखा देगा हमारे फ्री कोर्स में कि हमने फ्री data science का जो कोर्स है इस पे एनरोल किया हुआ है। अब इसके बाद आप यहाँ जा सकते हैं, स्टार्ट कोर्स कर सकते हैं और इस कोर्स को हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। इस कोर्स को आप जैसे ही ओपन करेंगे आपको यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें जो है वो शो होने लगेगी। So let's just open the course. अब ये कोर्स हमारा ओपन हो चुका है और हम यहाँ देख सकते हैं कि machine learning का ऑलरेडी यहाँ पे लेक्चर्स डला हुआ है निशांत भैया का। इसके अलावा अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पे PythonForDataScience आपको यहाँ सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। फर्स्ट वाला जो आपको यहाँ लेक्चर है यहाँ पे सारा वीडियो लेक्चर मिलेगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे सेकंड देखें तो यहाँ पे आपको नोट्स का भी यहाँ पे सारे के सारे जो भी लेक्चर्स मैं आपको पढ़ाते जाऊंगी, कभी नोट्स होंगे, कभी डेटा सेट होगा, कभी कुछ और फाइल्स होंगी, तो वो सारा भी आपको यहाँ पे मिलते जाएगा। ऑल राइट, तो शुरू करते हैं क्लास आज की lecture number five. Lecture number four में भी हमने बिल्ट इन फंक्शंस का पार्ट वन कवर किया था, लेकिन आज हम इसका पार्ट नंबर टू कवर कर रहे हैं। हमने देखा था कि बिल्ट इन फंक्शंस किस तरीके से यूज होते हैं, कुछ code हमने रन करके देखे थे। बिल्ट इन फंक्शंस क्यों यूज होता है, तो उसका दो रीजन है कि हम लोग code को रीयूज कर सकते हैं और कोई भी अगर हम लोगों को मॉडिफिकेशन करना है code में तो हमें पूरा का पूरा code वापस नहीं लिखना पड़ता और काफ़ी एडवांटेजेस होते हैं। Python ने पहले से ऐसे फंक्शंस बना के रखे हैं जो हम बार-बार यूज कर सकते हैं, इन्हें कहा जाता है बिल्ट इन फंक्शंस। तो कुछ फंक्शंस हमने प्रैक्टिस किए थे part number one lecture number four पे। आज हम इसका पार्ट नंबर टू कवर करेंगे और भी ऐसे बिल्ट इन फंक्शंस जो कि data science के लिए यूज होते हैं, आज उसे हम प्रैक्टिकली code करके इंप्लीमेंट करेंगे और इसके साथ ही साथ आज की क्लास में कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इसके साथ ही कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन मैं आपको एज अ असाइनमेंट दूंगी जो बेसिकली आपको कवर करना होगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग मूव करते हैं अपने जुपिटर नोटबुक में और आज की क्लास में और भी नए बिल्ट इन फंक्शंस को सीखेंगे, प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करेंगे और code करेंगे। So let's move into the Jupyter notebook. So here is our Jupyter notebook. Let's just give first the heading. तो सबसे पहले मैं यहाँ हेडिंग दे देती हूँ। आज हम लोग करने वाले हैं अपना लेक्चर नंबर फाइव और इस लेक्चर नंबर फाइव को हेडिंग के फॉर्मेट में लिख लेते हैं। आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं बिल्ट इन फंक्शंस का पार्ट नंबर टू। तो I am writing here built in functions, built in functions part two. तो ये जो बिल्ट इन फंक्शंस हैं, मुझे उम्मीद है कि जो पिछला लेक्चर था बिल्ट इन फंक्शन से रिलेटेड वो आपको समझ में आया होगा। आज जो हम पहला बिल्ट इन फंक्शन पढ़ने वाले हैं इसका नाम होता है बिन फंक्शन। ये बिन फंक्शन क्या होता है? तो बिन जो वर्ड है वो आया है बेसिकली बाइनरी से। बाइनरी से हमने यहाँ पे बेसिकली लिया है बिन को। तो बिन फंक्शन बेसिकली क्या काम करता है? बिन फंक्शन Python में यूज किया जाता है किसी भी इंटीजर नंबर को बाइनरी रिप्रेजेंटेशन में रिप्रेजेंट करने के लिए। अब देखिए, मैंने जैसा आपको समझाया था फर्स्ट लेक्चर में भी मैंने आपको ये समझाया था कि हम जो code लिखते हैं, हम जो प्रोग्रामिंग लिखते हैं, चाहे वो Python की प्रोग्रामिंग हो या सी प्लस प्लस हो या जावा हो, कोई भी आप प्रोग्रामिंग लिखते हैं तो हमारी जो Python की प्रोग्रामिंग है वो डायरेक्टली कंप्यूटर को समझ में नहीं आती है। कंप्यूटर को चाहिए होता है ट्रांसलेटर, जो कि ट्रांसलेट कर देता है हमारी लिखी हुई Python programming को किसमें, जीरो और वन के फॉर्मेट में। कंप्यूटर बेसिकली बाइनरी समझता है, मशीन code समझता है। तो अब जो बाइनरी होता है ये कैसे होता है? तो बाइनरीज में सिर्फ और सिर्फ दो ही नंबर यूज होते हैं, जीरो एंड वन, राइट। तो अगर कोई भी इंटीजर है, लेट्स सपोज मान लो आपके पास है इंटीजर फाइव, अब आपको इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना है। फाइव जो नंबर है ये तो आपको समझ में आ रहा है, मुझे समझ में आ रहा है कि फाइव क्या नंबर है, राइट। लेकिन बाइनरी कंप्यूटर को कैसे समझ में आएगा? तो इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा जीरो और वन की भाषा में। तो कैसे बाइनरी में लिखा जाता है? तो बाइनरी में हमेशा टू जो होता है उसके पावर के फॉर्मेट में लिखा जाता है। जैसे टू का पावर जीरो, टू का पावर वन, टू का पावर टू, टू का पावर थ्री। तो ये क्या हो गया हमारा चार बिट। टू का पावर जीरो मतलब हो गया वन, टू का पावर वन मतलब हो गया टू, टू का स्क्वायर मतलब फोर और टू का क्यूब मतलब एट। तो यहाँ पे आ गया टू का क्यूब, टू का स्क्वायर, टू का वन, टू का power zero, eight four two one. ये जो एट फोर टू वन है इसी को हम लोग जो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह की जो भाषा होती है इसमें हम लोग क्या बोलते हैं इसको, ये है फोर बिट, राइट। तो जब भी हम लोगों को, जैसे यहाँ पे आ गया अब आपका एट फोर टू वन, अब फाइव आपका एक नंबर है।
ये जो फाइव नंबर ये कैसा नंबर है? ये इंटीजर नंबर है। अब आपको इस इंटीजर नंबर को कन्वर्ट करना है बाइनरी में तो उसके लिए क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी? फोर और वन, इन दोनों को अगर मैं मिला दूँ, फोर प्लस वन हमारा फाइव होता है तो हमको ज़रूरत पड़ेगी फोर की और वन की। एट और टू की ज़रूरत हमको नहीं पड़ेगी फाइव बनाने के लिए। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, जिसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी उसके आगे लिख दो ज़ीरो ज़ीरो और जिसकी ज़रूरत आपको पड़ेगी उसके आगे लिख दो वन वन। तो जब भी अगर कोई आपसे पूछे कि फाइव आपका इंटीजर नंबर है, इसको अगर बाइनरी में कन्वर्ट करना होगा तो आप कैसे लिखेंगे? तो हम लिखेंगे ज़ीरो वन ज़ीरो वन, राइट। अब मान लेते हैं, ये तो एक हम लोग ने एग्ज़ाम्पल के थ्रू समझा। अब मान लेते हैं एक और नंबर में अगर आपको लिख के दिखाऊं, जैसे कि मान लो अब एक नंबर है, लेट्स सपोज़ कोई मान लो एट, ठीक है। अब एट को अगर बाइनरी में लिखना है तो आप कैसे लिखेंगे? तो यहाँ पे अगर मैं एट की बात करूँ तो एट तो ऑलरेडी अवेलेबल है, मतलब यहीं पे आएगा केवल वन, एट को ही हम लोग केवल यूज करेंगे, बाकी फोर टू और वन का यूज नहीं करेंगे। तो इसके नीचे लिख देंगे जीरो जीरो। तो एट को अगर कोई पूछे बाइनरी में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं तो वन ट्रिपल जीरो। अब किसी के मन में ये ध्यान आ रहा होगा कि मेरे को थर्टी फाइव को कन्वर्ट करना है तो मैं कैसे करूंगा या करूंगी। तो इसके लिए टू का पावर हम लोग क्या लिख सकते हैं, फोर, टू का पावर थ्री, टू का पावर टू, टू का पावर वन और टू का पावर जीरो। तो टू का पावर फोर कितना हो गया, sixteen, eight, four, two, one. अब मैं क्या बोल रही हूँ, मेरे को थर्टी फाइव चाहिए। थर्टी फाइव कैसे मिलेगा? ये हो गया आपका सिक्सटीन, सिक्सटीन में प्लस आप करोगे क्या, एट, सिक्सटीन में एट प्लस करोगे तो आ गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में फोर प्लस करोगे तो आ गया ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में टू प्लस करोगे तो आ गया थर्टी और इसमें आ गया थर्टी वन। अभी भी हमारा थर्टी फाइव सेटिस्फाई नहीं हुआ, तो क्या करें, तो यहाँ पे टू का पावर फाइव लिख देते हैं। टू का पावर फाइव कितना हो गया, थर्टी टू। अब हमको चाहिए थर्टी फाइव हमको बनाना है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे थर्टी टू का यूज करूंगी और थर्टी टू के साथ में टू और वन का यूज करूंगी। तो वन, बाकी जो यहाँ पे जिसका यूज नहीं हो रहा है उसको कर दो जीरो जीरो, राइट। इसको हम लोग कर देंगे जीरो जीरो। तो अगर थर्टी टू को अगर बाइनरी में लिखना हो तो इसको हम लोग लिखेंगे one zero zero one one, right. इस तरीके से किसी भी इंटीजर नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट किया जाता है। लेकिन ये तो था एक मैनुअल तरीका, लेकिन यही चीज अगर मेरे को करनी है Python में तो हम लोग इसको बहुत क्विकली बहुत आसानी से कर सकते हैं बाइनरी फंक्शन की मदद से। तो अब देखते हैं कि बाइनरी फंक्शन की मदद से कैसे हम इसको आसानी से कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक लाइक वेरिएबल बना देती हूँ। लेट्स सपोज वेरिएबल का नाम मैं रख देती हूँ बाइनरी रिप्रेजेंटेशन नाम से, ठीक है। इसके अंदर मैं दे देती हूँ लेट्स सपोज, अब मेरे को यहाँ पे बिन नाम से हमारा ये बाइनरी फंक्शन यूज होगा। इसके अंदर मान लो मेरे को टेन जो है इसको कन्वर्ट करना है बाइनरी में, तो मैं यहाँ पे बिन टेन लिख देती हूँ। अब मैं यहाँ पे प्रिंट करा लेती हूँ मेरे इस वेरिएबल को जिसका नाम है बाइनरी रिप्रेजेंटेशन। अब जैसे ही मैं इसको जाके रन करूंगी, here we are getting the result.
Okay, it is showing binary representation. Okay, spelling दरअसल मिस्टेक है तो हम इसको एक शॉर्ट कर देते हैं बाइनरी रिप्रेजेंटेशन, इसकी वजह से एरर आ रहा था, तो यहाँ पे इसको बाइनरी रेप नाम से कर देते हैं। अब रन करते हैं तो जैसे ही आप यहाँ पे देखिए टेन को कन्वर्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे रिजल्ट क्या मिला, वन ज़ीरो वन ज़ीरो, मतलब एट फोर टू वन होता है। अब हमको टेन चाहिए, मतलब एट और टू की जरूरत पड़ेगी, फोर और वन की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो जिसकी जरूरत नहीं पड़ रही है उसके आगे लिख दो जीरो और जिसकी जरूरत पड़ रही है उसके आगे लिख दो वन। तो वन ज़ीरो वन ज़ीरो, तो टेन को कन्वर्ट करके लिखा जाता है वन ज़ीरो वन ज़ीरो। लेकिन आप इसको बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं और जब भी आप बाइनरी फंक्शन का यूज करते हैं तो इसके आगे एक प्रीफिक्स जुड़ जाता है जीरो बी नाम से, जो कि ये दर्शाता है कि आप इसको बाइनरी में कन्वर्ट कर रहे हैं, राइट। तो किसी भी नंबर को आपको बड़े से बड़े नंबर का भी बाइनरी निकालना हो तो एक मिनट में आप उसका बाइनरी निकाल सकते हैं। जैसे मान लो z नाम से एक वेरिएबल है, इसमें मैं लगा देती हूँ बाइनरी। अब लेट्स सपोज मेरे को यहाँ पे एक नंबर है टू हंड्रेड, ठीक है, इसका बाइनरी निकालना है तो मैं यहाँ पे लिख दी बिन टू हंड्रेड, प्रिंट मैं करवा लूंगी अब जाके z को, इसको रन करूंगी तो अब 200 को आप जैसे ही कन्वर्ट करेंगे बाइनरी में तो जीरो भी तो सब में प्रीफिक्स लगेगा ही, इसमें भी जीरो भी लगा, इसमें भी जीरो भी लगा, तो ये बाइनरी को रिप्रेजेंट करता है इसलिए प्रीफिक्स लग जाता है। और उसके बाद आपको तुरंत ये 200 को कन्वर्ट करके आपको दे दिया बाइनरी में। तो ऐसे कितना भी बड़ा नंबर हो ना, आपको मैन्युअली करने की जरूरत ही नहीं है। जैसे आप एक मान लो सी नाम का वेरिएबल है बिन, एक कोई बहुत बड़ा सा नंबर मैं यहाँ पे लिख देती हूँ। अब इसको बाइनरी में मैन्युअली कन्वर्ट करोगे तो सोचो कितना ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन यही ब्यूटी है, खास बात है Python की कि इतने बड़े नंबर को एक सेकंड का भी टाइम नहीं लगा और इतने बड़े नंबर का बाइनरी आपको तुरंत के तुरंत ये निकाल के दे दिया। तो इस तरीके से काम करता है हमारा बाइनरी फंक्शन, राइट। क्लियर है यहाँ तक? कुछ भी दिक्कत हो, कुछ भी समझ में नहीं आए तो तुरंत कमेंट करके बताना कि हाँ यहाँ पे ये समझ नहीं आया, ये प्रॉब्लम है, so that I answer you in the comments. Okay, आगे बढ़ते हैं अब। ऑलराइट, सो नेक्स्ट फंक्शन जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है सम फंक्शन। थोड़ा देखते हैं कि सम फंक्शन कैसे काम करता है। तो नाम से ही समझ में आ रहा है सम, यानी कि कहीं ना कहीं एडिशन इसमें इन्वॉल्व होगा। लेकिन किस चीज़ का एडिशन होगा? तो Python के अंदर कुछ इटरेबल चीज़ें होती है, जैसे जिसके जिसे हम कहते हैं लिस्ट और टपल। तो लिस्ट और टपल क्या होता है ये भी अगर मैं बेसिक सी भाषा में समझाऊं तो इसका मतलब होता है जैसे कि आपके पास मान लो एक ए नाम का वेरिएबल है और आप एक ही वेरिएबल के अंदर ना मान लो 500 आइटम्स को स्टोर करना चाहते हैं, तो आप इसको कर सकते हैं स्टोर टपल्स या लिस्ट की मदद से। अब ये जो टपल्स और लिस्ट होता है, टपल्स जो होता है ये बेसिकली हम रिप्रेजेंट करते हैं आपके पैरेंथेसिस ब्रैकेट से, नॉर्मल ब्रैकेट से, और लिस्ट को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पे किससे, स्क्वायर ब्रैकेट से। तो टपल और लिस्ट अभी के लिए केवल इतना समझिए कि ये ऐसा बेसिकली डेटा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर हम लोग बहुत सारे आइटम्स को एक साथ एक ही वेरिएबल के अंदर स्टोर कर सकते हैं, राइट। तो अब जैसे मान लो कि मेरे पास एक लिस्ट है, इसके अंदर बहुत सारे नंबर्स हैं, thirty five, eight, nine, four sixty two. अब मैं ये कह रही हूँ कि इस लिस्ट के अंदर लेट्स सपोज मान लो कि हज़ार नंबर्स हैं, ठीक है। अब ये सारे नंबर्स जो हैं हर एक नंबर का आपको प्लस कर रहा है, सबके सबका आपको एडिशन चाहिए, तो आप एक एक करके तो नहीं जोड़ोगे प्लस ऑपरेटर लगाते लगाते। तो अब आप क्या कर सकते हो, तब आप यहाँ पे डायरेक्ट सम फंक्शन की हेल्प ले सकते हो और इसके अंदर जितनी भी चीजें लिखी है, जितने भी आपके नंबर्स हैं, इसका आप सम यहाँ पे निकाल सकते हो, राइट। तो इसको हम लोग थोड़ा सा प्रैक्टिकली यहाँ पे इंप्लीमेंट करके देखें। तो जैसे मान लो कि आपके पास में एक माई लिस्ट नाम से आपके पास एक वेरिएबल है, इसके अंदर आपके पास एक लिस्ट है, लिस्ट को स्क्वायर ब्रैकेट से दिखाते हैं और इसके अंदर कुछ लेट्स सपोज आइटम्स हैं आपके पास, राइट। तो मैं यहाँ पे रैंडमली कुछ भी uh, जो नंबर्स हैं वो यहाँ पे डाल रही हूँ। तो कुछ आइटम्स हमारे पास इस तरीके से लेट्स से इस लिस्ट के अंदर है। तो इसके अंदर चाहे हज़ार हो, पाँच सौ हो, कितने भी यहाँ पे नंबर्स क्यों ना हो, अगर आपके पास में लिस्ट है, सम फंक्शन है, तो आप इजीली सारा स, का सारा सम कैलकुलेट कर सकते हो। तो मान लो ये आपके पास में लिस्ट है। अब मेरे को क्या करना है, मेरे को इसका सम निकालना है। तो मैं यहाँ पे एक ए नाम से वेरिएबल लगा, बना रही हूँ, इसके अंदर मैं सम फंक्शन लगा रही हूँ और सम मेरे को किसका निकालना है, माई लिस्ट के अंदर जितने भी आइटम्स हैं उनका सम मुझे चाहिए। अब उसके बाद हम लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पे मैं यहाँ पे प्रिंट करवा देती हूँ ए का। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने भी आपके ये सारे के सारे आइटम्स थे इस लिस्ट के अंदर, सबका यहाँ पे प्लस हो चुका है और आपको रिजल्ट मिल गया है six five five nine five five, right. तो यही लिस्ट अगर इसमें हज़ार आइटम्स हो, कितने भी आइटम्स हो, लाख आइटम्स हो, इस सबका प्लस करके आपको लिस्ट में मिल जाएगा। लेकिन अभी कुछ लोगों के मन में सवाल ये आ रहा होगा कि मैम लिस्ट के अंदर तो अभी आपने नंबर डाला है, नंबर के अंदर तो सम काम कर गया, लेकिन इस लिस्ट के अंदर मैं कोई नाम भी तो डाल सकती हूँ। जैसे मैं नाम डाल सकती हूँ स्वाति, राइट। लेट्स सपोज मैं यहाँ पे नाम डाल सकती हूँ निशांत, राइट। तो अब जैसे मान लो इसका भी क्या सम होगा, तो ये वाला सम पॉसिबल नहीं है, स्ट्रिंग्स कॉन्कैटिनेट होती है आपस में, प्लस नहीं होता, राइट, मैथमेटिकली प्लस नहीं होता। मैं आपको करके भी दिखा देती हूँ। जैसे मान लो कि यहाँ पे एस टी आर नाम से आपके पास, आपके पास वेरिएबल है, ये एक लिस्ट है, इसके अंदर लेट्स सपोज लिखा हुआ है स्वाति और मान लो निशांत भैया का नाम ले लेते हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है निशांत, ठीक है, ये दो है। अब मैं अगर इसी के अंदर प्रिंट करके सम फंक्शन को कॉल करूं सम और इसके अंदर डाल दूं एस टी आर, तो यहाँ पे आ जाएगा एरर, क्योंकि सम फंक्शन जो है वो काम करता है इंटीजर्स के लिए, ना कि स्ट्रिंग के लिए, राइट। तो कभी भी अगर आपको कोई पूछता है कि मैं सम फंक्शन लगाऊं, एक लिस्ट है मेरे पास, इस लिस्ट के अंदर बहुत बार इंटरव्यू में ना ऐसे बेसिक से क्वेश्चंस होते हैं जो थोड़ा सा घुमा के पूछ देते हैं, और ऐसा एक पूछा भी गया था, इतना बेसिक सा क्वेश्चन पूछा था लेकिन थोड़ा सा घुमा दिए तो कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। तो थोड़ा ध्यान रखना बेसिक चीजों का कि आपके पास एक लिस्ट है, इस लिस्ट के अंदर बहुत सारे लोगों का नाम लिखा हुआ है, अब सबके नाम को एक साथ कॉन्कैटिनेट करना है तो सम फंक्शन लगा सकते हैं क्या? तो सम फंक्शन इसके लिए वर्क नहीं करेगा, सम फंक्शन यहाँ पे इस तरीके से काम नहीं कर पाएगा। लेकिन यही चीज अगर मैं ऐसे करूं कि ये जो यहाँ पे अलग अलग नाम से अगर मैं यहाँ पे लिख दूं कि यहाँ पे ए इक्वल्स टू स्वाति लिखा हुआ है लेट्स सपोज, ठीक है, और बी नाम का जो वेरिएबल है इसके अंदर लेट्स सपोज लिखा है निशांत। अब मैं प्रिंट ए प्लस बी अगर करती हूँ, ए प्लस बी, तो ये आपस में क्या हो जाएगी, दोनों स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेट। लेकिन सम फंक्शन स्ट्रिंग लिस्ट में अगर कोई भी आपके पास स्ट्रिंग है तो उसके लिए फंक्शन काम नहीं करता। गॉट इट। अब नेक्स्ट जो है यहाँ पे, अब कुछ लोग क्या चाहते हैं पता है, सम फंक्शन के अंदर एक चीज बहुत इंटरेस्टिंग बता रही हूँ। अब जैसे मान लो कि आपके पास में ये जो लिस्ट दी हुई है ये एक लिस्ट है, लेकिन मैं क्या चाहती हूँ पता है, जैसे मैं आपको इसका थोड़ा प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन समझाती हूँ। जैसे मान लो आपके पास में यहाँ पे एक ए नाम की लिस्ट है, इसके अंदर आपके पास में कुछ नंबर्स हैं और लाइक मैं रैंडमली कुछ नंबर्स लिख रही हूँ, राइट, 462, 521। अब मैं क्या बोल रही हूँ आपको कि ये जितना भी है ना, लेट्स सपोज मान लो एक केस स्टडी टाइप का केस कंडीशन हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं कि आप कंपनी में काम कर रहे हैं as a data driven profile के लिए, आपके पास में यहाँ पे जितने भी प्राइसिंग है ना, जैसे आपके पास एक लिस्ट आई, हर एक प्रोडक्ट का प्राइस लिखा हुआ है एक सौ दस रुपये, एक सौ छब्बीस रुपये, three ninety one, four sixty two और फाइव ट्वेंटी वन, ठीक है। ये जो था प्रोडक्ट का प्राइस था। अब इस प्रोडक्ट के प्राइस में लेट्स सपोज आपको एक सौ पचास रुपये जीएसटी जोड़ना है, तो अब आप एक सौ पचास रुपये को अलग से ऐड कैसे कर सकते हो? या तो ये तरीका हो सकता है कि आप इन सबका एडिशन निकाल लो और फिर एक सौ पचास रुपये ऐड करो। अब आप चाहते हो कि मैं एक सौ पचास को भी इन्हीं के साथ ऐड कर दूं, एक ही बार में इस ऑपरेशन को मैं परफॉर्म कर दूं। स्टार्ट में करना चाहता हूं कि एक सौ पचास रुपये इसमें ऐड हो जाए, फिर एक सौ दस, एक सौ छब्बीस, three ninety one, four sixty two, five twenty one, तो इसको भी आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं सम फंक्शन के अंदर कि स्टार्ट कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू से ये हो सकता है। कैसे हो सकता है? तो जैसे मान लो कि यहाँ पे ए नाम से मेरे पास एक लिस्ट है, इसके अंदर मैं लिख दी one two three four and five, ठीक है। अब मैं क्या चाहती हूँ कि ये जो स्टार्ट कहाँ से हो, मैं चाहती हूँ कि जो स्टार्ट हो तो स्टार्ट होना चाहिए, इसमें प्लस टेन जो है वो जुड़ जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बना लेती हूँ स्टार्टिंग वैल्यू नाम से एक वेरिएबल जो कि है मेरा टेन। अब इसमें हम लोगों को क्या करना है, सम फंक्शन को अप्लाई करना है, और मैं यहाँ पे बना रही हूँ टोटल नाम से एक फंक्शन जहाँ मैं सम फंक्शन को अप्लाई कर रही हूँ। इसके अंदर मैं ए वाली लिस्ट को पास कर रही हूँ और क्या पास कर रही हूँ, ये जो स्टार्टिंग वैल्यू है इसको पास कर रही हूँ। इसके बाद मैं जाके यहाँ पे प्रिंट अगर करती हूँ टोटल को, तो अब आपको यहाँ पे जो रिजल्ट मिलेगा 25। कैसे 25 मिला, कैसे ये काम किया, तो यहाँ पे सिंपल सा code है समझना। ए नाम की लिस्ट थी, इसके अंदर आइटम्स क्या थे, वन टू थ्री फोर और फाइव। इस सबको अगर प्लस करोगे तो फाइव प्लस फोर नाइन होता है, नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन और फोर्टीन प्लस वन होता है फिफ्टीन। लेकिन हम क्या चाहते थे, हम चाहते थे कि स्टार्टिंग में टेन ना इसमें ऐड हो जाए, तो मैंने स्टार्टिंग वैल्यू नाम से वेरिएबल बनाए, इसके अंदर मैंने वैल्यू डाल दी टेन, ठीक है।
अब जब जैसे ही मैं यहाँ पे सम फ़ंक्शन लगा रही हूँ, सम फ़ंक्शन के अंदर इस ए नाम की लिस्ट को मैंने डाला और जो स्टार्टिंग वैल्यू जिसके अंदर मैं टेन चाहती थी उसको मैंने डाला। अब जैसे ही मैं टोटल कर रही हूँ तो इस फिफ्टीन के साथ टेन आपका ऐड हो गया और रिजल्ट आपको मिल गया ट्वेंटी फाइव, राइट। तो इस तरीके से भी आप सम फ़ंक्शन को ईजिली यूज कर सकते हैं। अब मान लो इसी को अगर मैं सेम चीज़ को यहाँ पे लेट्स से कॉपी कर रही हूँ, अब मैं चाहती हूँ कि टेन स्टार्टिंग वैल्यू को मैं फाइव टेन ना रख के मान लो टू रख देती हूँ, तो फिफ्टीन प्लस टू क्या होता है सेवनटीन, ये आपको यहाँ पे इजीली मिल जाएगा। तो इस तरीके से काम करता है हमारा सम फ़ंक्शन, राइट। अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट फ़ंक्शन की ओर। ओके, सो नेक्स्ट फ़ंक्शन जो हम लोग पढ़ने वाले हैं इसको बोलते हैं ईवैल फ़ंक्शन। ईवैल फ़ंक्शन थोड़ा नाम जब तक मैं टाइप कर रही हूँ सोचने की कोशिश करूँ कि ये क्या करता होगा। ईवैल यानी कि इवैल्यूएट से ईवैल जो है वो लिया गया है, इवैल्यूएट करना। तो ये करता क्या है कि Python के एक्सप्रेशन को, अगर कोई भी आपका Python का एक्सप्रेशन है लेकिन वो स्ट्रिंग के फॉर्मेट में है, तो मैंने आपको क्लियरली ये समझाया था जब भी हम लोग स्ट्रिंग की बात करते हैं तो इसका मतलब हम लोग लिखते हैं डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर। स्ट्रिंग में आप क्या लिख सकते हैं, तो स्ट्रिंग में आप कोई नंबर भी लिख सकते हैं, ये भी स्ट्रिंग होगा। स्ट्रिंग के अंदर आप कोई सेंटेंस लिखना चाहते हैं हेलो क्लास, तो ये भी आपका स्ट्रिंग होगा। अब अगर कोई एक्सप्रेशन आप लिखते हो स्ट्रिंग के अंदर, जैसे कि मैं लिखती हूँ twenty three into forty five then divided by six thirty six plus forty two, ये एक एक्सप्रेशन मैंने लिखा है मैथ्स का। अब इस एक्सप्रेशन को अगर आपको इवैल्यूएट करना है, आपको सॉल्व करना है, तो इसके लिए आप यूज कर सकते हैं इवैल का, जो कि स्ट्रिंग में स्टोर्ड एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के लिए मदद करता है। तो इसको हम लोग जब एक code लिखेंगे तो और अच्छे से समझ जाओगे। तो जैसे मान लो कि यहाँ पे आपके पास ना एक एक्सप्रेशन है, ठीक है, इस एक्सप्रेशन में मान लो x आपके पास एक वेरिएबल है, इसके अंदर वैल्यू है टेन, y आपके पास एक वेरिएबल है, इसके अंदर है वैल्यू फाइव, और यहाँ पे आपके पास एक एक्सप्रेशन है। तो मैं एक्सप्रेशन नाम से यहाँ पे एक वेरिएबल बना रही हूँ, स्ट्रिंग है, और इसके अंदर एक्सप्रेशन क्या लिखा है, मैथ्स में हम लोग पढ़ते थे expression x plus y multiply two, ठीक है, ये हमारे पास एक्सप्रेशन लिखा है। अब इस एक्सप्रेशन को अगर मुझे इवैल्यूएट करना है तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ प्रिंट इवैल फ़ंक्शन लगाऊँगी, और इस इवैल फ़ंक्शन के अंदर मेरे को क्या बेसिकली पास करना है, तो एक्सप्रेशन नाम से मेरा वेरिएबल है जिसके अंदर मेरा एक्सप्रेशन लिखा है, इसको मैं पास कर दूँगी। तो यहाँ पे आपको ईजिली जो है मल्टीप्लाई करके परफॉर्म करके दे दिया और रिजल्ट जो है यहाँ पे आपको ईजिली मिल गया, राइट। तो यहाँ पे आपका आ गया है ट्वेंटी, ठीक है। इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को जो स्ट्रिंग के अंदर था इसको सॉल्व करके दे सकता है आपको ईवैल फ़ंक्शन। अब ठीक ऐसे ही मान लो आपके पास एक एक्सप्रेशन है, ई एक्स पी नाम से मैं वेरिएबल बना रही हूँ और इस एक्सप्रेशन के अंदर लिखा है फाइव डिवाइडेड बाय टू।
plus three point five, ठीक है। अब इसको भी आप इवैल्यूएट करना चाहते हैं तो सिंपल है, प्रिंट लगाओ, इवैल फंक्शन लगाओ, इस एक्सप्रेशन को पास करो तो आपको रिजल्ट यहाँ पे मिल गया सिक्स। अब ये जो सिक्स आपको मिला है ये किस टाइप का है, अगर आपको ये भी चेक करना है तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट टाइप और यहाँ पे आप लिखेंगे ई एक्स पी, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये स्ट्रिंग टाइप का है और ये आपको रिजल्ट यहाँ पे अवेलेबल हुआ है, राइट। अब इसी तरीके से आप कोई भी एक्सप्रेशन, कितना भी बड़ा एक्सप्रेशन क्यों ना हो, आप उसको ईजिली यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं एक और मैं कुछ रैंडम सा बड़ा एक्सप्रेशन ले लेती हूँ, एक ई एक्स पी वन नाम से मैं यहाँ पे वेरिएबल बना रही हूँ और इसके अंदर आ, कोई भी हम लोग एक रैंडम ले लेते हैं, जैसे two thirty four multiplication twenty five plus sixty three minus ninety eight then divided by two, ऐसा कुछ मैं एक बड़ा सा यहाँ पे एक्सप्रेशन ले रही हूँ। अब इसको भी अगर आपको इवैल्यूएट करना है तो सिंपल है, प्रिंट इवैल लगाओ और इसके अंदर ई एक्स पी वन को पास कर दो, रिजल्ट आपको यहाँ पे इजीली अवेलेबल हो जाएगा। तो इस तरीके से काम करता है आपका इवैल फंक्शन, ठीक है। अब इसके अंदर हम लोग मैथ्स में जैसे जो भी एक्सप्रेशंस पढ़ते थे, जैसे मान लो एक वेरिएबल है मेरे पास फाइव नाम का एक्स, वाई नाम से एक वेरिएबल है, इसके अंदर वैल्यू है टू पॉइंट फाइव, एक जेड नाम से वेरिएबल है, इसके अंदर है वैल्यू लेट सपोज थर्टी टू। अब मेरे को यहाँ पे एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है, राइट, तो यहाँ पे E X P is equals to मैं लिख देती हूँ, एक एक्सप्रेशन हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जैसा हम लोग स्कूल में पढ़ते थे, x plus y minus z into twenty three divided by five minus nine multiplication of three, ठीक है, ऐसा कुछ मैंने एक एक्सप्रेशन बना दिया। अब इसके इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे तो क्या रिजल्ट मिलेगा, सॉल्व वॉल्व करने की आपको मैन्युअली कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए यहाँ पे इतना मैथ्स की ज़रूरत हमको नहीं पड़ती है data science के लिए। बेसिक मैथ्स हमको अच्छे से स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, तो यहाँ पे हम लोग इजी कैलकुलेट कर पाएंगे, राइट। तो रटने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मैथ्स समझ में अच्छे से हमें आनी चाहिए, तो data science की जर्नी अपने आप आसान हो जाती है। So it is showing that bytes, okay, eval one argument must be string और बाइट्स, राइट। तो यहाँ पे हम लोगों को स्ट्रिंग में बेसिकली पास करना है, तो हमने यहाँ पे डबल इन्वर्टेड, देखो यहाँ पे मैंने डबल इन्वर्टेड कॉमा मैंने लगाना भूल गया, तो ये अपने आप मेरे को एरर आ गया कि आप यहाँ पे इवैल्यूएट फंक्शन हमेशा स्ट्रिंग्स या बाइट्स में होगा, तो आप अगर स्ट्रिंग में कोई चीज़ को लिख रहे हैं तो आप डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाइए। तो यही है एक बढ़िया सा डीबगर जो आपको कैलकुलेट करके भी बता देता है, मतलब कि कहाँ आपका सिंटेक्स एरर है। तो ये आपका आ गया रिजल्ट इसका। तो कभी भी कोई भी एक्सप्रेशन आपके पास है स्ट्रिंग के फॉर्मेट में, उसको इवैल्यूएट करना है तो आप इवैल फंक्शन की हेल्प यहाँ पे इजीली ले सकते हैं। Got it. अब नेक्स्ट जो यहाँ पे फंक्शन है आज हम लोग पढ़ने वाले हैं That function is basically help function. अब हेल्प क्या होता है, नाम से ही समझ में आ जा रहा है कि ये कहीं ना कहीं ना हमारी हेल्प करने के लिए फंक्शन होगा, राइट। तो ये जो हेल्प फंक्शन होता है ये कैसे काम करता है Python में हेल्प फंक्शन, तो I am just going to show you guys here. तो Python में देखो अभी बहुत सारे फंक्शंस होते हैं Python में, राइट। यूजर डिफाइंड फंक्शंस तो खैर हम लोग आगे पढ़ेंगे, अभी हम लोग पढ़ रहे हैं बिल्ट इन फंक्शंस। तो इसमें कई सारे फंक्शंस अवेलेबल होंगे। तो जैसे मान लेते हैं कि एक कोई फंक्शन है, जैसे मान लो आपको नहीं पता था कि प्रिंट जो है वो कैसे काम करता है, राइट। तो Python आपको, आपको जाके गूगल करने के देखने की जरूरत नहीं है कि प्रिंट कैसे Python में काम करता है। Python ने पहले से एक हेल्प फंक्शन बना के रखा है। वो क्या करता है, किसी चीज़ के बारे में अगर आपको जानकारी नहीं है तो Python खुद ही आपको हेल्प कर देता है और बता देता है उस फंक्शन के बारे में कि वो क्या काम करता है। अगर कोई क्लास है तो उसके बारे में, और अगर कोई कीवर्ड है तो उसके बारे में। तो जैसे यहाँ पे मान लो मेरे को नहीं पता कि प्रिंट क्या काम करता है, राइट। तो मैं यहाँ पे हेल्प फंक्शन लगाऊंगी, इसके अंदर मैं जानना चाहती हूँ प्रिंट क्या काम करता है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगी प्रिंट और इसको रन करूंगी। जैसे ही मैं इसको रन करूंगी तो देखो आपको ये पूरा का पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन समझा के देगा कि हेल्प जो है एक बिल्ट इन फंक्शन है Python का, जो कि आपको प्रिंट करने के लिए वैल्यूज काम आता है। हर एक पूरी की पूरी डिटेल जो है इसके अंदर वो आपको यहाँ पे शो करके दे देगा। अब जैसे हम लोगों ने पढ़ा था इंट फंक्शन, राइट, जो कि क्या करता था, किसी भी नंबर को, चाहे वो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर हो, उसको किस में बदल देता था, इंटीजर में बदल देता था, या कोई स्ट्रिंग है उसको इंटीजर में बदल देता था। तो अब अगर मैं यहाँ पे, मेरे को नहीं पता कि वो कैसे काम करता है, तो मैं यहाँ पे हेल्प के अंदर जाके अगर इंट लिखती हूँ तो भी ये मेरे को देखो अपने आप पूरा समझा देगा कि इंट फंक्शन आखिर कैसे कैसे यहाँ पे काम करता है, इसका पूरा डिटेल डॉक्यूमेंटेशन आपको मिल जाएगा। तो अगर बहुत सारे फंक्शंस ऐसे होंगे जिसके बारे में आप जानते नहीं होंगे, तो आप नहीं जानते तो कुछ नहीं करना है, सीधा हेल्प लिखना है, किसके बारे में नहीं जानते, मान लो मैं जैसे फ्लोट के बारे में नहीं जानती तो रन कर देना है। Python अपने आप आपको हर एक चीज़ यहाँ पे इसका डॉक्यूमेंटेशन इतना बढ़िया है कि आपको ये अपने आप समझा देगा कि हेल्प, कि ये हेल्प फंक्शन कैसे काम करता है। तो पहली चीज़ क्या है, हेल्प फंक्शन लगा दो, हेल्प लिखो, हेल्प लिखो, ब्रैकेट लगाओ, जिस चीज़ के बारे में नहीं जानते हो, जिस कीवर्ड, क्लास या फंक्शन के बारे में, उसके बारे में डाल दो, राइट। एक और दूसरा तरीका ये भी होता है, जैसे कि आप जानना चाहते हैं, लेट्स सपोज मान लो आज हम लोगों ने सम फंक्शन पढ़ा, सम फंक्शन के बारे में जानना चाहते हो तो यहाँ पे लिखो हेल्प और इसके अंदर डाल दो सम और रन कर दो, ये आपको यहाँ पे बता दिया कि सम फंक्शन कैसे काम करता है। यही चीज आप ऐसे भी लिख सकते हो, सम लिखो, उसके बाद दो बार आपको क्या करना है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाना है और रन करना है, तो भी आपको देखो यहाँ पे ये पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन समझा के दे देगा। तो अगर कोई ऐसा फंक्शन है जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं है तो उसके लिए आप या तो जो आपका फंक्शन है या कीवर्ड है या क्लास है उसका नाम लिख के दो बार आप क्वेश्चन मार्क लगाइए तो भी आपको रिजल्ट मिलेगा, या डायरेक्ट आप हेल्प लिख के भी कर सकते हो, हेल्प फंक्शन लिखो, नाम डालो, उसके अंदर भी आपको रिजल्ट यहाँ पे इजीली मिल जाएगा, राइट। तो इस तरीके से काम करता हमारा हेल्प फंक्शन।
अब एक बहुत ज़रूरी चीज़ देखो, अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक जितनी भी हम लोगों ने पढ़ाई की, इसमें मैं अपनी मर्जी से चलो एक्स की वैल्यू टेन ले लेती हूँ, वाई की वैल्यू एटी नाइन ले लेती हूँ, मैं अपनी मर्जी से नंबर्स डाल रही हूँ। लेकिन हमारे केस में as a data driven profile हमें ये नंबर्स, डेटा अपना खुद का कौन प्रोवाइड करेगा? कस्टमर्स प्रोवाइड करेंगे, नॉर्मल इंडिविजुअल जो लोग होते हैं वो प्रोवाइड करेंगे, राइट। ना कि हम अपने मन से एज्यूम कर लेंगे कि अच्छा चलो एज नाम का वेरिएबल बनाते हैं और इसमें फोर्टी एट डाल देते हैं क्योंकि मेरा मन कर रहा है, राइट। ऐसा नहीं होता। हमको डेटा कौन देगा? कस्टमर देगा। हम क्या करेंगे, उससे कस्टमर से इनपुट लेंगे, राइट। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि मैं एक काम करती हूँ एक हेल्थ केयर इंडस्ट्री में, डेटा की किसी प्रोफाइल में, मेरा काम ये है कि कस्टमर का नाम क्या है। हम लोग कोई भी ऐप में लॉगिन करते हैं तो पूछता है ना, अपना नाम डालो, मोबाइल नंबर डालो, आपका जेंडर क्या है लेट्स सपोज वो डालो, आपकी एज क्या है वो डालो, राइट। तो हमारा काम स्पेशली डेटा ड्रिवन प्रोफाइल में ये सारा जो डेटा है वो लोगों से लेने का काम होता है, डेटा को कलेक्ट करना, राइट। तो अब हमें क्या करना है, हमें लोग खुद बताएंगे कि अच्छा मेरा नाम ये है, मेरा मोबाइल नंबर ये है, एज ये है, जेंडर ये है। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे लोगों से डेटा इनपुट लेना है, राइट। तो अब हम लोगों से इनपुट कैसे ले सकते हैं, इसके लिए सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट फंक्शन होता है इनपुट फंक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, बहुत काम आने वाला है। तो इसके लिए यूज होता है इनपुट फंक्शन। तो अब मैं हम लोग अगला फंक्शन जो पढ़ने वाले हैं that is the input function. Let me just write it here in a format of a heading, input function. Input function ये बहुत जरूरी फंक्शन है, थोड़ा इसको ध्यान से सुनना, ठीक है। अभी जैसे मान लो मेरे को किसी भी इंसान से, जैसे मेरे को पूछना है प्लीज आप ना अपना नाम एंटर करिए, ठीक है। तो अब मैं यूजर से पूछ रही हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगी, जैसे मान लो मैं यहाँ पे एक नेम नाम से वेरिएबल बना रही हूँ। अब मैं यहाँ पे लगाऊंगी इनपुट फंक्शन। इनपुट फंक्शन में हम लोग यहाँ पे ब्रैकेट लगाएंगे। उसके बाद मैं यूजर से पूछ बोलना चाहती हूँ एंटर योर नेम, ठीक है। अब इसके बाद एंटर योर नेम और इसके बाद हम लोग यहाँ पे प्रिंट करवा देते हैं नेम को, ठीक है। प्रिंट करवा देते हैं नेम, एक लाइन और लिख भी देते हैं इसमें, name entered, entered by user is नाम से, ठीक है। और कॉमा लगा के इस वेरिएबल को पास कर देते हैं नेम। अब मैं जैसे ही इसको रन करूंगी ना, देखो हर बार हम लोग अभी तक जितनी चीजें पढ़े हैं अपने मन मन से उठा के वैल्यू दे दी, चलो एक्स की वैल्यू ये रख दिए वो रख दिए, लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि अब हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट इनपुट यूजर से ले रहे हैं। तो आपने लिखा था enter your name, enter your name लिख के आ गया और एक बॉक्स बन के देखो यहाँ एक खाली बॉक्स बन के आ गया। ये जो खाली बॉक्स है अब मैं इसके अंदर जाऊंगी और यहाँ पे यूजर हमको वैल्यू देगा, जैसे मेरा नाम है स्वाति।
स्वाति लिख के जैसे ही एंटर करूँगी तो हम कहाँ पे आ गए? अगली लाइन ऑफ़ code में आ गए। और अगली लाइन ऑफ़ code में हमारा, हमने लिखा था print name entered by user is तो यहाँ पे प्रिंट हो गया name entered by user is और यहाँ पे आ गया स्वाति राइट तो कभी भी कोई भी इनपुट आपको यूज़र से लेना है तो उसके लिए यूज़ होता है इनपुट फ़ंक्शन लेकिन एक बहुत ज़रूरी बात, ये जो इनपुट फ़ंक्शन है, ये कोई भी अगर आपका इनपुट लेता है तो उसका जो डेटा टाइप होता है वो कौन सा डेटा टाइप होता है? स्ट्रिंग टाइप का डेटा टाइप होता है। अगर मैं आपको ये प्रिंट भी करवा के देखूँ ना तो मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ। प्रिंट टाइप और इसके अंदर वेरिएबल का नाम डाल देते हैं नेम। तो इसको मैं, सॉरी यहाँ पे ब्रैकेट गलती से लग गया इसलिए एरर आ रहा है। तो यहाँ पे मैं डाल देती हूँ जैसे Swati. So it is showing, अच्छा प्रिंट की स्पेलिंग गलत है इसलिए एरर है। रन। अब मैं यहाँ डाल देती हूँ let's say Swati. तो अब देखो ये जो इनपुट है ना, हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखना, इनपुट फ़ंक्शन के अंदर जो भी डेटा टाइप होता है वो स्ट्रिंग टाइप का डेटा टाइप होता है। मैम आपने तो यहाँ पे स्वाति डाला था तो ऑब्वियस सी बात है स्वाति तो स्ट्रिंग ही होगा। अगर मैं कोई नंबर डालूं तो ये भी करके देख लेते हैं एक बार। जैसे एज नाम का वेरिएबल बना दी, अब मैं यहाँ पे इनपुट ले रही हूँ यूजर से और यूजर को मैं बोल रही हूँ एंटर योर एज प्लीज, ठीक है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे प्रिंट करवा देती हूँ एज ऑफ़ यूजर इस नाम से ये प्रिंट होगा। इसके बाद हमारा आएगा वेरिएबल एज। अब मैं इसको रन करके देखती हूँ। तो जैसे मान लो मैं 25 साल एज डाल दी तो यहाँ पे आ गया age of user is 25। अब मेरे को इसका डेटा टाइप चेक करना है तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ मान लो प्रिंट टाइप और इसके अंदर एज वाला जो हमारा वेरिएबल है इसको पास कर देती हूँ। तो एज इस बार मान लो डाल देती हूँ थर्टी। अब देखो ये जो थर्टी नंबर मैंने डाला था ना उसको भी यहाँ पे कौन से क्लास में लिया है, स्ट्रिंग। तो जब भी इनपुट फ़ंक्शन आप लोगे ये हमेशा किस तरीके से डेटा लेता है, स्ट्रिंग के फॉर्मेट में आपका डेटा ये हमेशा लेता है, राइट। तो इस तरीके से काम करता है हमारा इनपुट फ़ंक्शन। कभी भी कोई भी प्रोग्राम बनाना हो, कोई भी यूजर से इनपुट लेना हो तो क्या लगाओगे, input function. Enter your mobile number, enter your this that, इन सब के लिए हम लोग इनपुट फ़ंक्शन का यहाँ पे बेसिकली यूज करते हैं। ये एग्जाम्पल था। अब आज की क्लास में हमने बहुत सारे फ़ंक्शंस को देखा। अब फाइनल हम लोग आज जो पढ़े हैं उसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करेंगे, कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस को code करके सॉल्व करके। आज की क्लास का पहला प्रैक्टिस क्वेश्चन ये है, get two numbers from the user and calculate their sum. अब मेरे को क्या करना है, दो नंबर जो हैं वो यूजर से लेना है। एक यूजर है उसको मुझे बोलना है कि आप दो नंबर डालिए, उसका मैं सम आपको करके दे देता हूँ, राइट। तो दो नंबर अब कौन बताएगा, यूजर बताएगा। तो यूजर से दो नंबर लेने हैं हमको। तो ऑब्वियस सी बात है कभी भी कोई भी चीज आपको यूजर से लेनी है इनपुट, तो क्या यूज करोगे, इनपुट फ़ंक्शन का। देखो कभी भी ना, एक बहुत अच्छी आदत बता रही हूँ आप लोगों को, कभी भी जैसे क्वेश्चन आता है तुरंत code करने नहीं लग जाना है, बहुत तो गलती करते हैं, तुरंत फटाफट फटाफट code लिखने लगते हैं। अरे पहले समझो क्वेश्चन को कि क्या लॉजिक होगा, अगर लॉजिक समझ में आ गया तो code लिखना बहुत आसान है। तो अब हम लोग क्वेश्चन को थोड़ा सा तोड़ तोड़ के समझेंगे। सबसे पहले क्या करना है, हमको दो नंबर लेना है यूजर से। कैसे लेंगे? इनपुट फंक्शन लगाएंगे और दो नंबर यूजर से ले लेंगे। अब दो नंबर आ गए, अब दोनों नंबर को प्लस करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सम हम लोगों को यहाँ पे लगाना पड़ेगा, राइट। तो सबसे पहला काम क्या करना है, यूजर से दो नंबर हमको यहाँ पे लेने हैं। तो मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना रही हूँ नम वन नाम से, इसमें मेरे को यूजर से इनपुट चाहिए तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ इनपुट, और इसके बाद मैं यहाँ पे लिख रही हूँ एंटर फर्स्ट नंबर, ठीक है, एंटर फर्स्ट नंबर। अब दूसरी चीज मैं यहाँ पे लिख रही हूँ नम टू नाम से, यहाँ पे मैं इनपुट फंक्शन लगा रही हूँ और मैं यहाँ पे लिख रही हूँ एंटर सेकेंड नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग दो यूजर से नंबर मांग रहे हैं। अब ये दोनों नंबर आ जब जाए मेरे पास तो मेरे को इसका सम करना है, तो मैं sum equals to num one plus num two कर रही हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे जाके प्रिंट करवा देती हूँ सम को, राइट। अब रन करते हैं, देखना ये code गलत है, मैंने जानबूझ के गलत code लिखा है ताकि मैं आपको थोड़ा समझा पाऊँ और एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो एंटर फर्स्ट नंबर बोल रहा है, तो मान लो यूजर ने पहला नंबर डाल दिया फाइव, दूसरा नंबर बोला तो मान लो यूजर के हाथ में है कीबोर्ड, वो नंबर डाल दे रहा है मान लो टेन। अब जैसे ही मैं यहाँ पे जाऊंगी तो हमको तो करवाना था सम, लेकिन यहाँ तो पाँच और दस को प्लस करेंगे तो पंद्रह आना चाहिए, लेकिन ये तो पाँच सौ दस आ रहा है, ये कैसे हो गया? तो ये जानबूझ के मैंने गलत इसलिए लिखा है क्योंकि आपको जस्ट मैंने अभी बताया है कि यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर हम लोग डालेंगे ये स्ट्रिंग है, तो ये जो फाइव है हमारा लिखा हुआ ये आपका स्ट्रिंग है, और ये जो टेन है ये भी आपका स्ट्रिंग है। जैसे ही मैंने फाइव प्लस टेन किया तो स्ट्रिंग हमेशा कॉन्कैटिनेट होती है, ना कि ऐड होती है। तो जैसे ही स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेट हुई तो फाइव वन जीरो आपस में लिख के आ गया। तो ये प्रोग्राम हमारा गलत है क्योंकि हमसे तो कैलकुलेट देयर सम, मैथ्स वाला सम बोल रहा है, फाइव प्लस टेन बोल रहा है वो, राइट। तो अब क्या करें, तो इस स्ट्रिंग को किस में बदलना पड़ेगा, इस स्ट्रिंग को हमको बदलना पड़ेगा इंटीजर में या फ्लोटिंग पॉइंट में, तभी हमको यहाँ पे रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। तो इस स्ट्रिंग को लेट सपोज मैं बदल देती हूँ यहाँ पे इंट में, ठीक है। इसके अंदर मेरे को इंट लगाना पड़ेगा, इंट फंक्शन मैंने इसकी पहली क्लास में पढ़ाया है। यहाँ पे मैं लगाऊंगी इंट और इसके बाद here I am writing int. अब मैं इसको अगर जाके रन करूँ, पहला नंबर अब मान लो मैं डाल देती हूँ थ्री, दूसरा नंबर लेट सपोज मैं डाल देती हूँ फाइव। अब फाइव और थ्री का सम क्या होता है एट, तो अब हमारे पास आ गया एट। तो हमेशा याद रखना इनपुट फंक्शन आपका हमेशा क्या वैल्यूज लेगा, स्ट्रिंग वैल्यू लेगा। अब इस स्ट्रिंग वैल्यू को अगर आपको इंटीजर में कन्वर्ट करना है, इसीलिए मैंने इसके सामने में इंट वाला जो बिल्ट इन फंक्शन है इसको लगाया है, राइट। तो इस तरीके से सॉल्व होता आपका question number one. Got my point? आगे बढ़ते हैं, सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। ओके, सो अब सॉल्व करना है क्वेश्चन टू।
देखो क्वेश्चन बड़ा रहता है तो देख के डरा मत करो कि बहुत बड़ा सा क्वेश्चन है। There was one of the student who has commented कि इतना बड़ा क्वेश्चन था, क्वेश्चन बहुत ईजी था बट बड़ा था देख के लगता है कि कॉम्प्लिकेटेड होगा, राइट? तो ऐसा नहीं होता है। As a part of your role in a data driven project, you need to take input from the user for their age, weight and height. आधा आधा ना तोड़ के हमेशा क्वेश्चन को समझा करो। क्या बोल रहा है कि आप एक डेटा ड्रिवन प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, आपका काम है कि आपको यूजर से तीन चीजें इनपुट लेना है, एज, वेट और हाइट। लेकिन यहाँ पे एक इशू आ गया है कि यूजर ने जो एज एंटर की है ना वो नेगेटिव एंटर की है। अब आपको क्या करना है, एज तो नेगेटिव नहीं होती, तो आपको यूजर की जो एज है उसको आपको सही करना है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आप तो ऐसे आपको काम करना ही पड़ेगा जब भी डेटा प्रोफाइल में रहोगे, बहुत सारा मेसी डेटा, गंदा डेटा मिलेगा। तो आपके पास आ गई एक कंडीशन कि गलत डाल दिया, अब आपको उसकी यूजर की एज को सही करना है। अब आपको यूजर की एज को सही करने के बाद आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है बेजल मेटाबॉलिक रेट यानी कि बीएमआर। अब ये बीएमआर आपको कैलकुलेट करना है। बीएमआर का आपको यहाँ पे फॉर्मूला जो है वो दिया हुआ है, राइट। बीएमआर का एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है 88.362 प्लस, ये ऐसा पूरा का पूरा एक्सप्रेशन आपको बीएमआर का दिया हुआ है। अब इस बीएमआर के एक्सप्रेशन को आपको कैलकुलेट करना है। जो भी वेट यहाँ पे डालेगा यूजर, वेट वेट में आना चाहिए, हाइट हाइट में और एज एज में, राइट। तो अब आपको बीएमआर यहाँ पे कैलकुलेट करना है। और तीसरी चीज बोल रहा है कि जो आपका फाइनल आंसर आना चाहिए ना, वो फाइनल आंसर आपका इंटीजर होना चाहिए। तो एक क्वेश्चन हमको तीन चीज करने बोल रहा है। पहली चीज बोल रहा है कि यूजर से जाके इनपुट लो, कितनी चीज का, वेट का, हाइट का और एज का, ये आपने ले लिया। दूसरी कंडीशन बोल रहा है कि एज जो उसने डाली है ना वो नेगेटिव डाल दी है, अब आपको एज जो है इसको करेक्ट करना है, दूसरा काम। तीसरा काम, जब एज करेक्ट हो जाएगी तो ये बीएमआर का जो फॉर्मूला लिखा हुआ है इसको कैलकुलेट करके आपको बीएमआर की वैल्यू निकालना है। और चौथी चीज बोल रहा है कि जब आपके पास बीएमआर की वैल्यू आ जाए लास्ट में, तो जो भी वैल्यू आए आखिरी में जो आप दिखाएंगे वो आपको इंटीजर में ही दिखाना है। तो ये चार काम करने हैं हमको इस एक क्वेश्चन के अंदर, राइट। शुरू करते हैं एक एक करके काम। पहला, सबसे पहला स्टेप कि हमको यूजर से इनपुट लेना है। कितनी चीज का इनपुट लेना है, एज, वेट और हाइट का। सबसे पहले मैं यहाँ पे बना रही हूँ एज नाम से एक वेरिएबल, इसके अंदर मेरे को यूजर से इनपुट चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, इनपुट फंक्शन लगाऊंगी और बोलूंगी एंटर योर एज, ठीक है। अब जाहिर सी बात है, देखो ये जो फॉर्मूला आपका लगा हुआ है इसमें हमको कैलकुलेट करना है इस फॉर्मूला में, तो अब मेरे को एज जो चाहिए होगी वो किस में चाहिए, इंटीजर में चाहिए, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगी, इंटीजर में मेरे को एज चाहिए, तो मैं ये जो इनपुट जो भी आएगा ना इसको इंट फंक्शन लगा के इंटीजर में कन्वर्ट कर दूंगी। तो मैंने लगा दिया इंट फंक्शन।
वेट भी मेरे को इंटीजर में चाहिए तो मैंने वेट नाम से वेरिएबल बनाया, इंट लगाया, फिर उसके बाद में इनपुट फंक्शन लगाया यूजर से इनपुट लेने, और इसके बाद मैं यहाँ पे लिख रही हूँ एंटर योर वेट, ठीक है। इसी तरीके से एक और वेरिएबल बना लेते हैं, इस वेरिएबल का नाम रखते हैं height is equals to, height भी मान लो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं फ्लोटिंग पॉइंट में, ठीक है। हाइट हम लोग फ्लोटिंग पॉइंट में ले लेते हैं, किसी की हाइट पाँच चार होती है, किसी की पाँच छः, और यहाँ पे बोल देते हैं एंटर योर हाइट, राइट, ओके। इस तरीके से हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। Please ignore spelling mistakes if there will be any, got it. तो ये तीन चीज़ें हम लोगों ने यूजर से इनपुट ले ली। अब क्या कैलकुलेट करना है, अब हम लोगों को यहाँ पे जो कैलकुलेट करना है, ये हमें यहाँ पे जो कैलकुलेट करना है, क्या चीज़ कैलकुलेट करना है, सबसे पहले तो एज जब यूज़र डालेगा उसको ठीक करना है, बी एम आर कैलकुलेट करना है, जिसका यहाँ पे ये फॉर्मूला जो है ना हमारे पास में, ये फॉर्मूला हमको यहाँ पे इजीली दिया हुआ है। तो मैं क्या कर रही हूँ यहाँ पे ये जो फॉर्मूला दिया हुआ है, इस फॉर्मूले को मैं, सिंपल सा फॉर्मूला है, इसको मैं यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर रही हूँ। Okay, let me do that. ठीक है, ये हमने कर लिया। अब देखो क्या होगा, सब पहले मैं इतना code रन करके दिखा रही हूँ। एज मान लो यूजर ने डाल दी minus thirty five, minus thirty five डाल दी, वेट मान लो डाल दिया उसने सिक्सटी फाइव के जी का है, और हाइट डाल दी उसने पाँच फीट दो इंच है, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पे K G is not defined, it is showing weight in K G, okay. So यहाँ पे अभी मैंने जस्ट इसको कॉपी किया था इसलिए एरर दिखा रहा है, मैं इसको कमेंट में लिख देती हूँ, वापस रन करते हैं। एज मान लो माने डाल दिया माइनस थर्टी, वेट डाल दिया सिक्सटी फाइव, हाइट डाल दिया फाइव पॉइंट टू। अब देखो एज जो है वो माइनस थर्टी है, माइनस थर्टी को अब हमको क्या करना पड़ेगा, पहला काम कर लिया, अब दूसरा काम करना है कि एज को करेक्ट करवाना है। तो माइनस में तो कभी कोई एज नहीं होती, अब कोई भी चीज़ आपके पास माइनस में आ जाए और उसको आपको कन्वर्ट करना है पॉजिटिव में, तो मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया था A B S function, built in function, absolute, जो कि कोई भी माइनस वाली चीज़ को प्लस में कन्वर्ट कर देता है। भूलना नहीं है, राइट, पिछली क्लास रिवाइज करना है। तो अब मैं क्या करूंगी, यहाँ पे करेक्ट, करेक्ट एज नाम से, करेक्ट एज नाम से एक वेरिएबल बना लूंगी, स्मॉल में लिख देती हूँ, करेक्ट एज नाम से वेरिएबल बनाऊंगी, और जो भी मैं यहाँ लगा दूंगी एप्स फंक्शन, एब्सोल्यूट फंक्शन, इसके अंदर पास करवा दूंगी एज को। तो जो मेरी एज गलत डाल दी थी यूजर ने, मान लो नेगेटिव डाल दी थी, अब वो सही हो गई है। तो प्रिंट भी करा, करा लेते हैं इस चीज को, the correct Age of user is और इसके बाद लगा लेते हैं कॉमा और वेरिएबल पास करवा देते हैं हमारा करेक्ट एज नाम से। रन करते हैं। मान लो एज डाल दी माइनस थर्टी वेट सिक्सटी फाइव और हाइट फाइव पॉइंट टू अब देखो, उसने जो जो यूज़र ने डाला था वो माइनस थर्टी डाला था नेगेटिव में एज लेकिन हमने उसको करेक्ट करा के कर लिया पॉजिटिव में। तो दो काम हमारा हो चुका है। अब तीसरा काम क्या था कि ये जो फॉर्मूला दिया हुआ है ना, ये आपको इसको कैलकुलेट करना है। तो ये जो फॉर्मूला हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है, इसको अब मैं कमेंट से हटा रही हूँ। तो वेट इन केजी को हटा दो, इन सेंटीमीटर को हटा दो और यहाँ पे इन ईयर्स को हटा दो। तो ये हमारा बन गया फॉर्मूला, ठीक है? This is our formula. तो यहाँ पे इस फॉर्मूले में हम लोगों ने ये जो फॉर्मूला था इसको डिफाइन कर दिया और आज की क्लास में कोई भी, देखो अब ये क्या है हमारे पास, एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है। अब इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को अगर मेरे को कैलकुलेट करना है, इवैल्यूएट करना है, तो आज ही मैंने आपको पढ़ाया है इवैल फंक्शन के बारे में। तो सिंपल सा है, एक्सप्रेशन तो लिखा हुआ है, तो इसको डाल दो किसके अंदर, डबल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर, क्योंकि स्ट्रिंग के फॉर्मेट में होना चाहिए, राइट। अब दूसरी चीज़ क्या करना है हमको, अब इसमें हम लोगों को ईवैल फंक्शन जो है हम लोग लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक बी एम आर नाम से वेरिएबल बना रही हूँ, ईवैल फंक्शन लगा रही हूँ और उसके अंदर कैपिटल वाला जो बी एम आर है इसको मैं पास कर रही हूँ, राइट। फाइनल जो रिजल्ट है मैं यहाँ पे प्रिंट करवा देती हूँ, print print the B M R of the patient is, ठीक है, और कॉमा लगा के मैं यहाँ पास करवा देती हूँ छोटे वाले बी एम आर को। अब एज है मैंने डाल दी माइनस थर्टी, वेट डाल दिया सिक्सटी फाइव, ए हाइट डाल दी फाइव पॉइंट टू। तो यहाँ पे एज आपकी करेक्ट हो चुकी है थर्टी, और अब आपको जो बी एम आर कैलकुलेट करने का ये फॉर्मूला दिया था इसमें आपने कैलकुलेट भी कर लिया, पेशेंट का बी एम आर आ रहा है one one five four point four three. तो तीन काम हम कर चुके हैं। आखिरी वाला काम क्या बोला था, आखिरी वाला काम हमको ये बोला था कि जो फाइनल एंड रिजल्ट होना चाहिए ना बी एम आर पर्सन का, वो वैल्यू जो है आपकी वो आनी चाहिए इंटीजर, लेकिन अभी हम देख रहे हैं ये वैल्यू तो आ रही है फ्लोटिंग पॉइंट। तो अब क्या करना पड़ेगा, इसको हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा फ्लोटिंग पॉइंट में। तो सिंपल है, इस code में मैं जाऊंगी, बी एम आर के आगे लगा दूंगी फ्लोट फंक्शन को और ये अब कन्वर्ट हो जाएगा मेरा फ्लोटिंग पॉइंट पे। चलो फिर से डाल देते हैं एज, कुछ और डाल देते हैं इस बार, एज माइनस फोर्टी फाइव डाल देते हैं, वेट डाल देते हैं एटी फाइव, हाइट डाल देते हैं फाइव पॉइंट सिक्स। अब देखिए यहाँ पे आपकी जो यूजर की एज थी, पहला का माइनस फोर्टी फाइव था, आपने इसको प्लस कर दिया। अब यहाँ पे, सॉरी, यहाँ पे इंटीजर होना चाहिए था, हमने फ्लोट डाल दिया गलती से। So here we have to write int run, age minus forty five, weight eighty five, height five point six. तो अब देखो जो फाइनल रिजल्ट हमारा पहले आ रहा था one five zero point nine something float में आ रहा था, जैसे ही हमने इसके आगे इंट फंक्शन लगाया अब ये इंटीजर में रिजल्ट मिल गया। तो चारों चीजों का, चा, चारों जो क्वेश्चन थे कर लिए हमने। पहला क्वेश्चन था इनपुट करवाओ, यूजर से करवा लिया।
एज गलत थी, सही करो, कर दिया। बीएमआर कैलकुलेट करना था, कर दिया। और लास्ट में बोला था इंटीजर में चाहिए तो इंटीजर में भी करके दे दिया। तो ये था बेसिकली हमारा आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर टू। अब मैं यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन जो है होमवर्क के तौर पे दे रही हूँ। I know I understand कि अभी बड़े बड़े हो गए हो तो ऐसे होमवर्क बोलना अच्छा नहीं लगता, इसको मैं बहुत फैंसी सा असाइनमेंट जैसा नाम दे सकती थी, बट सी होमवर्क में वाइब आता है, राइट, फील आता है कि हाँ हमको ये करना है, घर में काम भी करना है, सिर्फ ये नहीं है कि लेक्चर देखना है। लेक्चर देखोगे, बता रही हूँ फिफ्टी परसेंट फोर्टी परसेंट सीख पाओगे, लेकिन जब खुद से जाके अपना लैपटॉप ओपन करके अपना सिस्टम ओपन करके code करोगे ना, तब कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ ये चीज़ में मेरे को कमांड आ गया, मज़ा आ रहा है मेरे को पढ़ाई करने में, राइट। तो वो मज़ा आना इंपॉर्टेंट है और वो तभी आएगा कॉन्फिडेंस जब खुद से कोई क्वेश्चन सॉल्व करोगे। तो दो क्वेश्चंस मैंने करवा दिए, एक क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ होमवर्क, क्वेश्चन भी समझा दे रही हूँ कि इस क्वेश्चन में क्या करना है। प्लीज इसका code लिखना अपने जुपिटर नोटबुक में, और code अगर सॉल्व हो जाता है तो प्लीज मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मेरे को भी लगता है ना कि पढ़ाना तब सार्थक है जब सामने वाला पढ़ने के लिए एक्साइटेड हो, इच्छुक हो, राइट। जब आप लोगों का आंसर आता है ना कमेंट में, खुशी होती है कि चलो जो पढ़ा रही हूँ वो स्टूडेंट्स को समझ में आ रहा है, लर्नर्स को, और वो लोग आके बाकायदा code करके बता रहे हैं कि क्वेश्चन हमसे बना कि नहीं बना, राइट। नहीं बनेगा तो भी मेरे को बताना कि ये क्वेश्चन नहीं बना, मैं आगे आने वाले लेक्चर में उसका सोल्यूशन करवा दूंगी, राइट। बट पढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी है, आपका काम है प्लीज सही तरीके से होमवर्क करना। मैं वो स्कूल के टीचर टाइप नहीं पीछे पड़े रहूंगी कि बनाओ बनाओ, बट हाँ रिक्वेस्ट है, राइट, रिक्वेस्ट कर रही हूँ आप लोग से कि बना लेना। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है कि आपको एक Python का code लिखना है हॉस्टल स्टूडेंट्स के लिए। आपको उन हॉस्टल स्टूडेंट से ये पूछना है, तीन चीजें पूछनी है। देखो अब हर एक हॉस्टल में ना अलग अलग, जैसे मान लो एक कोई कॉलेज है, वो कॉलेज आपको बीई की डिग्री भी देता है, बीएससी की भी वहाँ स्टूडेंट्स पढ़ाई करते हैं, और क्या होता है बीसीए के भी स्टूडेंट्स पढ़ाई करते हैं। तो आपको ऐसे पांच कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं उनसे पूछना है कि आप कौन से कोर्स में पढ़ते हो, आपका नाम क्या है और आपकी एज क्या है। ऐसा चीज आपको पांच स्टूडेंट से पूछना है। हो सकता है कोई स्टूडेंट बी वाला हो, कोई बीएससी वाला हो, कोई बीसीए वाला हो, राइट। अब ये सारी डिटेल्स आपको स्टूडेंट से लेनी है और उसके बाद पांचों स्टूडेंट्स की जब आपके पास एज आ जाए तो आपको एक एवरेज एज क्या होगी वो कैलकुलेट करना है। तो एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, sum divided by number total जो प्रेजेंट है। पांच स्टूडेंट्स हैं, जैसे मान लो यहाँ पे पांचों की एज मैं कुछ एक एग्जांपल ले ले रही हूँ, ट्वेंटी फाइव है एक की, एक की ट्वेंटी सिक्स है, एक की ट्वेंटी एट है, एक की थर्टी है और एक की नाइनटीन है। अब आपको एवरेज निकालना हो तो कैसे निकालोगे, twenty five plus twenty six plus twenty eight plus thirty plus nineteen divided by five आ जाएगा आपका एवरेज। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको दिया हुआ है, इसमें आपका built in function, input function use होगा और आगे नहीं बताऊंगी, ठीक है। थोड़ा सा काम खुद करना, सॉल्व करना और मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि ये क्वेश्चन बना या नहीं। ये था क्वेश्चन एक code वाला।
दो क्वेश्चंस और दे रही हूँ, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं, ये भी मुझे कमेंट करके बताना कि तीन में से कितने क्वेश्चंस आप बना पाए हो, ठीक है। तो मेरे को भी एक आइडिया रहेगा, तीन में से अगर आज दो बन रहा है तो हो सकता है जब हम लोग इस सीरीज को एंड करते जाएं तो तीन में से आज एक क्वेश्चन बन रहा था, धीरे धीरे करके दो और तीन में से फिर तीनों क्वेश्चंस बनने लगेंगे, राइट। तो दो क्वेश्चंस मैं और दे रही हूँ, ये मत सोचना कि ये बहुत ना मैम बहुत बर्डन दे देती है टाइप का, ठीक है। मेरा काम है देना प्रैक्टिस करने के लिए, तभी आप लोग चीज़ों को सीख पाओगे। बर्डन की तरह मत लेना, एकदम कामली आराम से रिलैक्स होके क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तीन क्वेश्चंस, दो क्वेश्चंस और क्या है, so I am showing you that also. Okay, so एक और क्वेश्चन है, which built in Python function is used to calculate the absolute value of a number. चार ऑप्शंस हैं ए बी सी डी, इनमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा कमेंट करके बताना। दो मिनट वीडियो को पॉज कर लेना, थोड़ा सा सोचना, जवाब मिल जाएगा, राइट। तो ये था आपका एक क्वेश्चन। और सेकेंड क्वेश्चन आपका ये है, which of the built in Python function is used to find the length of an iterable object. अगर आपको कोई भी इटरेबल ऑब्जेक्ट की लेंथ फाइंड करना है तो इनमें से कौन सा आप फंक्शन जो है वो यूज करेंगे। चार ऑप्शंस हैं, करेक्ट क्या होगा? तो तीन क्वेश्चंस दिए हैं, एक में code लिखना है और दो में एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। इसके सही जवाब मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। ऑलराइट, जैसा मैंने प्रॉमिस किया है डेटा क्यूरियस माइंड, तो बेसिकली फोटो देख के तो सब समझ गए होंगे, the super human mister Elon Musk. PayPal से रिलेटेड आज का ये हमारा डेटा क्यूरियस माइंड है। फिनेंस बेस्ड ना बहुत सारी कंपनीज हैं और बहुत सारी फिनेंस बेस्ड कंपनीज में ज़्यादातर रिक्वायरमेंट होती है data scientist, analyst, data engineer, architect जैसे प्रोफाइल्स के लिए, machine learning इंजीनियर्स के लिए, राइट, AI इंजीनियर्स। क्यों? तो अगर हम लोग बात करें जैसे कंपनी पेपैल है, ये फिनेंस बेस्ड एक कंपनी है, तो ये कंपनी दरअसल 1998 में शुरू की थी मैक्स लेवचिन ने और पीटर थील ने, राइट। पीटर थील जो थे ना, ये जब फेसबुक शुरू हुआ था, मार्क जुकरबर्ग ने जब फेसबुक शुरू किया था, तो ऑब्वियस सी बात है जब आप कोई चीज़ शुरू करते हैं तो आपके पास इतने पैसे तो होते नहीं, आपको फंड्स लेने पड़ते हैं। तो पीटर थील जो थे फर्स्ट इन्वेस्टर थे बेसिकली आपके फेसबुक के, राइट। तो उन्होंने बनाया था पेपैल, फाउंड किया था 1998 पे, जिसका मकसद था कि डिजिटल करना है हमको पेमेंट के तरीके को, ये ना हो कि हम एक दूसरे को अगर पेमेंट देना है तो इलेक्ट्रॉनिकली हम एक दूसरे को पेमेंट जो है वो भेज पाएँ। उसके बाद एक साल बाद 1999 में इलॉन मस्क ने इन्वॉल्व हुआ था बेसिकली पेपैल के साथ में, और उनका, उनका इन्वॉल्वमेंट कुछ इस तरीके से हुआ था कि एक्स डॉट कॉम नाम से जो कंपनी थी उसका बेसिकली आइडिया, उस पर काम बेसिकली ऑनलाइन बैंकिंग पे बेसिकली काम किया था इलॉन मस्क ने 1999 से शुरुआत कर दी थी। फिर उसके बाद में ये कन्फिनिटी के साथ जाके मर्ज हो गया और इलॉन मस्क ने जो एक्स डॉट कॉम बनाया था एक ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम के लिए, इसका बेसिकली मर्जर हुआ और फिर कंपनी का जो नाम है वो रीनेम हुआ था पेपाल के नाम से, राइट। तो कुछ इस तरीके से इलॉन मस्क, मैक्स और पीटर थील जो है इसके साथ में बेसिकली वर्क किए, राइट। अब नेक्स्ट जो है यहाँ पे इम्पोर्टेंट यहाँ पे अब हम लोग देख सकते हैं कि अब ये जो चीज़ है पेपल के बारे में तो जान लिया। अब ये जो ऑनलाइन फ्रॉड होते हैं, जब भी मैं बात करती हूँ ना किसी भी फिनेंस बेस्ड कंपनी की, तो इसमें क्या होते हैं, कई सारे हमारी चीज़ें इन्वॉल्व होते हैं और ये इकोनॉमी का, हर देश का फिनेंस इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा पार्ट है। पैसे ही नहीं है तो कुछ नहीं होता, राइट? तो फिनेंस जब इसका बहुत बड़ा पार्ट होता है, तो अगर हम लोग देखें कितने सारे आपके बैंकिंग सेक्टर है, कितना बड़ा आपका स्टॉक मार्केट है, कितनी सारी आपकी फिनेंस बेस्ड कंपनीज है, और इन सब के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, हमारा भरोसा हम इन पे देते हैं। इतने लाखों करोड़ों रुपए लोग जाके बैंक में रखते हैं, क्यों? क्योंकि वहाँ सेफ्टी है, सिक्योरिटी है। तो ये जो सेफ्टी और सिक्योरिटी है ये सिक्योर होनी भी तो चाहिए, ये ना हो जाए कि फ्रॉड हो गया और बहुत सारी चीज़ें हम लोग ऐसी देखते भी हैं, राइट? तो इस फ्रॉड से बचने के लिए भी ना सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका data science, आपके machine learning, डीप लर्निंग के एल्गोरिदम्स। तो आज की डेट में अगर हम लोग देखें कि जो ऑनलाइन फ्रॉड हो रहे हैं स्मॉल बिजनेसेस की भी अगर हम लोग बात करें, hundred billion dollars per year से भी ज़्यादा आपके फ्रॉड हो जाते हैं। इतना ज़्यादा फ्रॉड जो है, ऑब्वियसली बात है, फ्रॉड बढ़ता जा रहा है। तो अब इसके लिए अगर हम लोग देखें कि 38% ऐसे ग्लोबल बिजनेसेस हैं जिन्होंने ये चीज़ एक्सपीरियंस की है और ये जो ऑनलाइन फ्रॉड है 2020 से 22 तक और ज़्यादा मैसिव तरीके से बढ़ा है। अगर हम लोग देखें ना कि जो फ्रॉड एनालिटिक्स का मार्केट है 34.6 बिलियन डॉलर का 2021 में था और आज 63.5 बिलियन डॉलर्स पे पहुंच गया है। तो देखो बहुत सारी ऐसी कंपनीज होती हैं जो फ्रॉड डिटेक्शन पे बहुत अच्छा रोबस्ट काम करती है और वो बड़ी-बड़ी कंपनीज को ऐसे अच्छे से एआई मॉडल्स आपके एल्गोरिदम्स बना के बेच देते हैं, राइट? क्योंकि हर फिनेंस बेस्ड कंपनी को अपनी सिक्योरिटी, सेफ्टी हर एक कस्टमर की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो data science कैसे पेपल ने यूज़ किया इस फ्रॉड वाली चीज़ को बचाने के लिए, लोगों को और ज़्यादा सेफ्टी सिक्योरिटी देने के लिए? तो क्या बोलता है पेपल कि हर मंथ इन्फॉर्म्ड बाय डेटा, हर महीने जो मंथली ट्रांजैक्शंस होते हैं पेपल में वो 100 करोड़ से भी ज़्यादा होते हैं। अब आप समझ रहे हो, एक मंथ में 100 करोड़ से भी ज़्यादा डेटा आ रहा है, ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, तो कितना इंपॉर्टेंट है यहाँ पे इस चीज़ का सेफ्टी का ध्यान रखना। और इसीलिए पेपल ने क्या किया, फ्रॉड डिटेक्शन के लिए इसका आसानी से वर्क किया, इसने यूज़ किया एआई इंटेलिजेंस का, machine learning एल्गोरिदम्स का, और ये 24/7 जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उसमें इसका जो फ्रॉड डिटेक्शन एल्गोरिदम होता है वो काम करता है data science का। आज पेपल जो है वर्ल्ड की लार्जेस्ट और सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड ऑनलाइन पेमेंट प्लेटफॉर्म है, जो 200 से भी ज़्यादा कंट्रीज में अपना बिजनेस जो है वो रन कर रही है। अब जानते हैं कि कैसे, कैसे करती है पेपल ये काम data science का। तो सबसे पहला स्टेप तो हमें पता है डेटा कलेक्शन। तो हर एक जितने भी सोर्सेज होते हैं, चाहे वो आपका ट्रांजैक्शन में आप करते हैं तो उसमें जो credentials, credentials in the sense कि आप जब लॉग इन करते हैं यूजर की जो प्रोफाइल होती है, fingerprint, IP address, historical address, ये सारा का सारा डेटा जो है वो आपका लेता है। अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट और क्रूशियल डेटा ये होता है।
अब डेटा कलेक्ट होने के बाद प्री प्रोसेसिंग होती है, कई बार आपका कुछ हैंडल करना पड़ता है आपको, मिसिंग वैल्यूज, इनकंसिस्टेंट डेटा होता है, रॉ डेटा से आपको फाइनल डेटा पे बना के काम करना पड़ता है, बहुत सारे फीचर आप एक्सट्रैक्ट करते हैं, काम की चीज़ों को रखते हैं, नहीं काम की जो चीज़ होती है उसको हटा देते हैं। ये सारे के सारे स्टेप्स आपके इन्वॉल्व होते हैं। इसके बाद आपका मॉडल ट्रेनिंग के लिए ये जो फ्रॉड एक्टिविटीज़ वगैरह होती है ना, इसके लिए सबसे अच्छे जो एल्गोरिदम्स होते हैं, machine learning का सुपरवाइज्ड एल्गोरिदम जैसे कि न्यूरल नेटवर्क हो गया, डिसीजन ट्री हो गया या इंसेंबल टेक्निक हो गया या एनोमली डिटेक्शन जैसी जो आपकी एल्गोरिदम्स होती है, इसका यूज़ करके हम लोग बहुत बढ़िया एक मॉडल को ट्रेन करते हैं। फिर उसके बाद क्रॉस वैलिडेशन टेक्निक वगैरह लगा के मॉडल को इवैल्यूएट करते हैं और फाइनल जाके उस मॉडल को हम लोग डिप्लॉय करते हैं। तो जितने भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं वहाँ पे भी आपके Python का, data science का, machine learning का सबसे ज़्यादा यूज़ है और Python सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए अगर इन फ्यूचर data science की तरफ आप काम करना चाहते हैं तो। So here is the fact that कि देखो जब भी कोई एक चीज़ बनती है ना, एक ऑर्गेनाइजेशन जब आपका बिल्ड होता है तो उसके पीछे ना बहुत सारे लोग होते हैं, राइट। जब पेपल शुरू किया था पीटर थिल ने और उसके साथ मैक्स लेचिन ने, तो उसके बाद उस बेसिकली पेपल को ज्वाइन किया था इलॉन मस्क ने और रेडिफ हॉफमैन ने। तो रेडिफ हॉफमैन कौन है? लिंक्डइन इतने सारे लोग यूज़ करते होंगे जॉब अप्लाई करने के लिए, उसके फाउंडर हैं। तो यहाँ पे पेपल को बनाने के लिए एक फिर ना एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जिसमें सबके सब एकदम सुपरस्टार टाइप के लोग आ गए, पेपल को उन्होंने ऐसे बिल्ड किया जिसमें से लिंक्डइन के फाउंडर इन्वॉल्व थे, मैक्स लिचिन थे, पीटर थील थे और आपके इलॉन मस्क थे। अब अगर हम लोग देखें तो वहां से हटने के बाद रेडिफ हॉफमैन ने लिंक्डइन बना लिया, आपके इलॉन मस्क ने टेस्ला, ट्विटर, राइट, स्पेसएक्स सब बना लिया। और इसके साथ जो पेपल में पहले काम किए हुए हैं, इवन जो आपका यूट्यूब भी बना हुआ है, उसके भी जो फाउंडर्स थे उन्होंने भी कंट्रीब्यूट किया था पेपल में। तो एक ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन जब उस ऑर्गेनाइजेशन से अलग-अलग लोग निकल के अपना खुद का स्टार्टअप शुरू किए तो उन्होंने अलग-अलग अपनी इतनी बड़ी-बड़ी कंपनीज को बिल्ड कर दिया। या फ्लिपकार्ट के एग्जाम्पल देखिए हमारे इंडिया में, तो फ्लिपकार्ट ने कितनी सारी अलग-अलग कंपनीज को जन्म दिया। फ्लिपकार्ट से निकली उड़ान, उन्होंने बेसिकली सुमित ने उस पर बेसिकली वर्क किया और इतना बढ़िया उड़ान जो है स्टार्टअप उसको बना दिया। तो जब एक अच्छी जगह अच्छे लोग मिलते हैं ना, तो डेफिनेटली आप कहीं ना कहीं उनसे सीख के ज़रूर ग्रो करते हैं। तो ठीक ऐसा ही इसको पेपल माफिया के नाम से एक बहुत ट्रेंड होता था इसको, कि वो एम्प्लॉयज़ जो छोड़ दिए पेपल को, उन्होंने अपना नया बना लिया। तो ठीक ऐसे ही हम लोग के करियर में भी होता है, जब आप करियर करते हैं ना, आप बनाने के लिए जाते हैं, तो भले ही काम आप अकेले कर रहे हैं, लेकिन इसके पीछे ना बहुत लोग इन्वॉल्व होते हैं, खासतौर पे आपके पेरेंट्स, आपकी फैमिली, आप अगर, अ, बेसिकली आपके कुछ आसपास करीबी दोस्त जो कि मुश्किल से कम ही होते हैं, राइट, आजकल तो और कम होते हैं। तो यही होता है, अच्छा अगर एटमॉस्फेयर मिलता है तो लोग अलग-अलग तरीके से ग्रो करते हैं, क्योंकि आप वहाँ पे ना तरीके आते हैं आपको सोचने के। इसलिए बोला जाता है अच्छी संगत में रहो, क्योंकि वहाँ पे आप लोगों की थिंकिंग जो आपसे चार गुना अच्छा सोच रहा है और सही डायरेक्शन पे सोच रहा है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि आप बहुत बड़ा कुछ कर रहे हैं लेकिन आपका इंटेंशन ही अच्छा नहीं है तो फिर वो किसी काम का नहीं है, राइट। तो इन द सेम मैनर जैसा पेपैल में हुआ वैसे ही लर्न कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, आसपास अच्छे एक दो दोस्त रखो जिनके साथ में क्वेश्चन सॉल्व करो, थोड़ी इंटेलेक्चुअल बातें करो, ताकि आपको भी ग्रो करने में दो तरीके से ग्रोथ होती है, पर्सनल और प्रोफेशनल, दोनों में आपको हेल्प हो पाए, right. So that's all from my side. एक चीज़ और मैंने कहा था कि मैं डेफिनेटली जो आप लोगों के ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, बहुत लोगों के ऐसे दोस्त नहीं होते जो उनको हेल्प कर पाए, बहुत लोग हम भारत में रहते हैं, बहुत लोग बहुत सारे रूरल रूरल बैकग्राउंड से भी आते हैं, तो मैं समझती हूँ उनका पेन, इसलिए आप लोगों को बोला है जो भी सवाल होते हैं यूट्यूब में डाल दिया करो, मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूंगी। हो सकता है लेट हो जाऊँ लेकिन ज़रूर जवाब आपको आ जाएगा। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आया है गणेश का कि नए टॉपिक्स पढ़ता हूँ तो पुराने भूल जाता हूँ, प्लीज हेल्प स्वाति मैम। तो देखो ये आपके साथ ही नहीं, ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है गणेश, ये स्वाभाविक है कि हम जब नया पढ़ते हैं तो पिछला चीज़ हम लोग भूल जाते हैं। आज आप लेक्चर फाइव में, लेकिन वही अगर मैं लेक्चर वन टू का कुछ पूछ दूं तो हो सकता है आप भी भूल जाओ। तो इसके लिए तीन चीज़ें हैं, रिविजन का तरीका आप लोगों को मैं बता रही हूँ। सबसे पहला चीज़, तीन तरीके से रिवाइज करो। पहला रिवीजन, जिस दिन पढ़ना शुरू किए हो ना, जैसे मान लो आज आप पढ़ रहे हो लेक्चर नंबर फाइव, ठीक है, आज के दिन ही लेक्चर नंबर फाइव अगर आप पढ़ रहे हो तो पहला रिवीजन डे जीरो पे ही कर लो। आज अगर आप सुबह लेक्चर नंबर फाइव पढ़ रहे हो तो रात में सोने के पहले एक बार रिवाइज कर लो। ये हो गया आपका पहला रिवीजन। दूसरा रिवीजन कब करो? अगले दिन, राइट, नेक्स्ट डे, अगले दिन उसका दूसरा रिवीजन करो। तीसरा रिवीजन जो है आपको कब करना है? चार दिन के बाद अपना जो टॉपिक आपने पढ़ा था उसका रिवीजन, तीसरी बार आपका रिवीजन हो गया। और मंथ के एंड में एक दिन ऐसा जरूर निकालना जहां पे बैठ के आप जितनी चीजें आपने पढ़ी हुई है उस मंथ में उसको धीरे धीरे करके रिवाइज कर पाओ। तो ये आपका जो है मंथ के एंड में आपका रिवीजन आपको एक करना है। तो वन टू थ्री और फोर, चार बार अगर किसी चीज को रिवाइज कर लो ना तो साइकोलॉजी भी कहती है कि आपके दिमाग में वो चीज लंबे टाइम तक रिटेन होती है, आप उसको जल्दी भूलते नहीं है। तो रिवीजन आपको जरूर करना है, तीन दिन चार दिन निकाल के रिवीजन जरूर करो। बहुत लोग ये होते हैं कि मैम मैं तो पूरा चार घंटा आज पढ़ा हूँ, उसके बाद आज मैंने चार घंटा पढ़ा लेक्चर नंबर फाइव, ठीक है, फिर मैं अगले दिन चार घंटे पढ़ रही हूँ लेक्चर नंबर सिक्स, लेकिन मैंने लेक्चर फाइव को रिवाइज नहीं किया, तो आपको कहीं ना कहीं ट्रबल का सामना करना पड़ेगा, आप नहीं याद रख पाओगे, राइट। हम लोग इंसान हैं, हम लोग मशीन नहीं है कि एक बार ट्रेन कर दे कोई तो हमेशा हमको याद रहे। हम लोगों को रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। मशीन को भी नया नया डेटा दे के दे के करवाना पड़ता है अपडेट, ठीक है। तो रिवीजन पे प्लीज ध्यान दीजिए, और ये स्वाभाविक है, सबके साथ होता है, तो आप कोई नए नहीं है, आपके साथ भी हो रहा है, बट हाँ प्लीज रिविजन जरूर कर लो, ठीक है। पंद्रह बीस मिनट का टाइम लगता है। देखो मैं ना यही सजेस्ट करती हूँ, जो टाइम होता है ना जब पढ़ाई करने का मन नहीं करता उस समय रिविजन कर लो, ठीक है। क्यों? देखो मोबाइल चलाते हो, Instagram ऐसे रील स्क्रॉल करते हो ना, वैसे ही द iScale की वेबसाइट में जाना, नोट्स डाउनलोड कर लेना आज की क्लास का, अपने मोबाइल फोन में नोट्स रख लेना, जब मन नहीं करता तो पीडीएफ नोट्स को देखते रहना, अपने आप आपका रिवीजन हो जाएगा, राइट। तो रिवाइज प्लीज कर लीजिएगा। नोट्स जो हैं वो द iScale की वेबसाइट पे नोट्स अवेलेबल हैं, मैंने ऑलरेडी बता दिया है कैसे लेना है, तो नोट्स एक बार आप जरूर जो है जाके ले लीजिएगा, काम आएगा। दूसरी चीज़, कोई भी और नेक्स्ट क्वेश्चन हो, कुछ भी सवाल हो तो आप कनेक्ट कर सकते हैं हमारे साथ Instagram पे भी, यूट्यूब पे कमेंट करके भी। और भी कुछ अगर प्रॉब्लम आता है तो ये WhatsApp नंबर है 7880-113-112, इसमें भी आप हमें मैसेज करके WhatsApp करके रीच आउट कर सकते हैं। और साथ ही आप मेरे साथ निशांत भैया, हम दोनों भाई बहन के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये हमारा Instagram हैंडल है iScale डॉट फाउंडर्स पे मैं और निशांत भैया मिल जाएंगे, और कंपनी ऑफिशियल पेज पे आपको द iScale के भी जाके आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो रिवाइज करिए, लर्न करिए और उसके साथ ही जितनी चीज़ें पढ़ रहे हैं उसको ज़रूर अपना नोट्स बना के प्रैक्टिस करिए। So that's all from my side, मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर पे। So stay motivated and keep learning.